आरती जी, सवाल यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इससे पहले रशिया गए, यूक्रेन गए, और ये इंटरनेशनल मुलाकात कोई सेगमेंटेड मुलाकात नहीं होती। जब वो एक घंटे तक जो बाइडेन के साथ वहां मौजूद थे, तो क्या रूस यूक्रेन युद्ध को लेकर भी चर्चा हुई होगी, और खासकर भारत की भूमिका जिसमें रशिया ने कहा है कि ब्रिक्स देशों में भारत एक मध्यस्थता की भूमिका निभा सकता है, क्या रूस और यूक्रेन का जो युद्ध विराम है उसको लेकर भी जो बाइडेन और प्रधानमंत्री मोदी में चर्चा हुई होगी?
देखिए, बिल्कुल मुझे लगता है पूरे विश्व में अगर कोई देश है जो रशिया और यूक्रेन दोनों के साथ बात करे, और सबसे बड़ी बात मैं मानती हूँ कि एक सिर्फ इंडिया ही वो देश है जो अपने दम पे, जिन्होंने रशिया के साथ और यूएस के साथ इस युद्ध के दौरान, यूक्रेन युद्ध के दौरान अपनी एक स्ट्रेटेजिक इंडिपेंडेंस रखी डिप्लोमेसी में और फॉरेन पॉलिसी में। इनफैक्ट डे वन से लगातार प्रधानमंत्री यही कहते आ रहे हैं कि ये युद्ध नहीं होना चाहिए, पीस की बात कर रहे हैं। और पीस की बात अगर आपको याद हो कि जी सेवन मीटिंग में भी उनकी बात रखी गई, जो कम्युनिके आया था, जो रेजोल्यूशन आया था, तो बिल्कुल वो बात हुई होगी जो बाइडेन के साथ। और ये मुझे लगता है कि ये बहुत हम लोगों को एक्सेप्ट करना चाहिए कि आज की डेट में यूएस या कोई भी ताकत दुनिया की जो है वो इंडिया को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकती है। ऐसा नहीं है कि आ, मतलब वो अपनी मर्जी हम पे थोप सके, वो इसलिए भी है क्योंकि इंडिया इतना बड़ा मार्केट है कि हर कंट्री को, हर सुपर पावर को इंडिया पे नज़र है। हमें, हम किसी कमज़ोरी की वजह से वहाँ खड़े नहीं, हम अपने दम पे खड़े हैं। और वो इसलिए भी खड़े हैं क्योंकि जहाँ बाकी देशों, अगर आप देखें कि यूएस ने ये एक डिक्टेट इशू किया कि कोई भी कंट्री जो है यूक्रेन युद्ध पे उन्हीं की लाइन टो करनी चाहिए, नहीं करेंगे तो पेनल्टी भरनी पड़ेगी। इंडिया सिर्फ एक कंट्री था जिन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया अपनी मर्जी से। हमने रशियन, बिल्कुल हम लोगों ने रशियन ऑयल डिस्काउंट पे लिया और हमने पीस की बात भी की।
एक्सेप्शन दिया गया।
और आपको याद होगा जो बाइडेन ने कहा कि हम समझते हैं कि इंडिया और रशिया का जो हिस्टोरिकल रिलेशनशिप है वो आ, हम उसको समझते हैं। तो ये मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री मोदी की फॉरेन पॉलिसी की सबसे बड़ी जीत है कि उन्होंने अपनी आत्मनिर्भरता फॉरेन पॉलिसी में आ, बिल्कुल दिखाई और कहीं पे भी वो प्रेशर में नहीं आए। मुझे लगता है सबसे बड़ा ओकेजन ये भी है कि प्रधानमंत्री को रेड कारपेट welcome US में बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने दिया। बाइडेन जो बहुत कमज़ोर प्रेसिडेंट साबित हो रहे हैं क्योंकि दो दो वॉर्स चल रहे हैं यूक्रेन में, गाजा में, बहुत इनफैक्ट डिसअप्रूवल रेटिंग्स उनकी ज़्यादा है।
भारत ने वो वो अपनी जो सीट है वो अर्न की है।
एक क्वाड के सेंटर में सर, सवाल यह है कि क्वाड के सेंटर में है चाइना।
देखिए मैं एक लाइन।
जैसे ही आप क्वाड कहते हैं तो चाइना अपने आप पिक्चर में आ जाता है। मैम ने कहा कि हम सबसे बड़ा बाजार हैं, तो क्या हम वर्ल्ड का सबसे बड़ा फैक्ट्री बन सकते हैं, चाइना को रिप्लेस कर सकते हैं, और क्या उस तरह के संकेत भी मिलने लगे हैं?
देखिए, ये आ, इंडिया पे बहुत निर्भर करेगा कि हम कितनी तेज़ी से इंडस्ट्रियलाइजेशन करें। इनफैक्ट प्राइम मिनिस्टर मोदी ने आ, लगातार वो बोलते आ रहे हैं कि हमने इंडस्ट्रियलाइजेशन के जितने भी मूवमेंट्स आए हमने वो सारे मिस किए, लेकिन इस बार वो नहीं मिस करने देंगे भारत को। और इसलिए हमारे पास बड़ी, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी भी है, जो यूएस और चाइना का इशू है, जो टेंशन है जिसमें वो चाइना को कमज़ोर करना चाहते हैं, हमारे पास बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है।
बिल्कुल हम चाइना को कमजोर करना चाहते हैं, सीधे हम नहीं कहते, हम कहते हैं कि हमारी कॉम्पिटिटिव रिलेशनशिप है।
हाँ, मैं यूएस के बारे में बोल रही थी।
नहीं, देखिए, जो सप्लाई चेन वर्ल्ड में चीन ने जिस ढंग से छोटे छोटे देशों को मिला के खड़ा किया है, नरेंद्र मोदी पिछले छह सात वर्षों से उसकी चर्चा कर रहे हैं, उस पर पश्चिमी देश भी सहमत हुए हैं।
हाँ
इसीलिए हमारे यहाँ अफ्रीकन यूनियन का पूरा समिट हमारे यहाँ किया गया है, साउथ की आवाज़ वो उठा रहे हैं और उस सप्लाई चेंज को चेंज करने की दृष्टि से जो अनेक छोटे छोटे सम्मेलन भी हुए हैं, तो भारत उसमें एक एक अगुवाई की भूमिका निभा रहा है। उसके हिसाब से हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की कोशिश हो रही है कि सप्लाई चेन में भारत एक मुख्य भूमिका में रहे। उसमें प्रोडक्शन भी है, चाहे वो अनेक अनेक क्षेत्रों में, उसमें जो चीन से आने वाली जो फैक्ट्रियां हमारे यहाँ जो है वो आउटलेट ही नहीं, हमारे यहाँ वर्कशॉप वगैरह खड़ा हो वो हो। लेकिन इस समय एक बात हमेशा ध्यान रखिए, उभरते हुए और उठते हुए भारत को इस विश्व व्यवस्था में दिल से अमेरिका का वर्तमान प्रशासन हो या दुनिया के प्रमुख देश हो, उस रूप में स्वीकार अंदर से नहीं करते।
बस।